दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Nursing Kit YouTube Channel के ऊपर। और आज अपन यहाँ पर पढ़ेंगे anatomy physiology का एक Important Topic, और ये जो टॉपिक है ये है urinary system का। तो आज अपन यहाँ पर पढ़ेंगे nephron के बारे में। देखिएगा बहुत ही ज़्यादा Important Topic है, कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया टॉपिक है, तो कंप्लीट यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Nephron के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि each kidney contain 1 million nephron, मतलब हर एक किडनी के अंदर क्या होता है, लगभग 1 मिलियन nephron पाए जाते हैं। अगर दोनों किडनी की बात करें तो दोनों किडनी के अंदर क्या हो गया, 1 और 1 2 मिलियन हो गए, और 1 मिलियन के अंदर कितना होता है, 10 लाख आता है। तो आप समझ सकते हो कि एक किडनी के अंदर लगभग 10 लाख क्या पाए जाते हैं, नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट वन यहाँ पे दे रखा है they are the functional unit of the kidney, मतलब किडनी के अंदर जो भी फंक्शनल यूनिट होगी, जो भी फंक्शन के काम होंगे, वो सब किसके द्वारा किए जाएंगे, nephron के द्वारा पूरे किए जाएंगे। नेक्स्ट वन यहाँ पे बात करते हैं, और नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है कि ये क्या करते हैं, जो भी वेस्ट होता है उस वेस्ट को रिमूव करने का काम करते हैं। जो अपनी बॉडी से जितने प्रकार का वेस्ट बनता है उस वेस्ट को यूरिन के द्वारा अपने शरीर से बाहर निकालने का काम करते हैं। नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं, और नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट है each nephron is made up of two part. हर एक nephron है वो दो पार्ट से मिलकर बनता है। पहला पार्ट आ जाएगा, उसका नाम है रीनल कॉर्पस्कल्स, और दूसरे पार्ट का नाम आ जाएगा रीनल ट्यूबुल्स। यहाँ पे इमेज के अंदर आप देख सकते हो, ये जो पोर्शन है जो कफ जैसा बन रखा है, इसको अपन बोल सकते हैं रीनल कॉर्पस्कल, और जो बाकी पोर्शन पीछे बच चुका है, जो पाइपलाइन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो यू शेप का दिख रहा है, और सबसे लास्ट जो कलेक्टिंग डक्ट है, ये होता है रीनल ट्यूबुल्स। ठीक है, अब आ जाते हैं एक एक करके इन दोनों को अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। सबसे पहला है रीनल कॉर्पस्कल। ये क्या होता है, nephron का हेड होता है। अभी मैंने आपको इमेज के अंदर दिखाया। यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले यूरिन यहीं पे ही आता है। Next, it consist of the glomerulus. इस nephron के हेड के अंदर क्या पाया जाएगा, ग्लोमेरुलस पाया जाता है। और ग्लोमेरुलस किसके अंदर होता है, बोमन कैप्सूल के अंदर होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये अंदर की साइड ग्लोमेरुलस है, जो कि आपको इमेज में यहाँ पे दिख रहा होगा, ये ग्लोमेरुलस है। ठीक है, और ये यहाँ पे कटोरी जैसी structure है, ये क्या होती है, बोमन कैप्सूल होती है। ठीक है, समझ में आया इतना आपको? ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं, और नेक्स्ट यहाँ पे जो लाइन दी गई है उसमें दे रखा है glomerulus is a like of network of capillaries. Glomerulus क्या है, बहुत सारी कैपिलरीज का एक नेटवर्क होता है। बोमन कैप्सूल इसके चारों तरफ होता है, जो कि फनल शेप का होता है। सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, ब्लड फिल्टर होता है। तो blood filter across the glomerulus capillaries, मतलब ब्लड पहले फिल्टर हो जाएगा कैपिलरीज के अंदर, और कैपिलरी में फिल्टर होने के बाद वो कहाँ पे चला जाएगा, रीनल ट्यूब्यूल्स में चला जाता है। और यहाँ पे दे रखा है कि ये क्या होती है, यूरिन फॉर्मेशन की जो पहली स्टेप होती है वो यहीं से स्टार्ट हो जाती है।
समझ में आ गया। नेक्स्ट वन है रीनल कॉर्पस्कल के दो पोल होते हैं, एक तो वेस्कुलर पोल होता है और दूसरा यूरिनरी पोल होता है। वेस्कुलर पोल बोले तो नाम से क्लियर है वेसल्स, मतलब कुछ एफरेंट आर्टेरियोल्स इसके अंदर आएंगे और कुछ एफरेंट आर्टेरियोल्स इसको छोड़ करके जाएंगे। नाम में ध्यान रखना, इसमें एफरेंट आर्टेरियोल्स है और उसमें इफरेंट आर्टेरियोल्स है। दूसरा पोल होता है यूरिनरी पोल, नाम से ही क्लियर है, यूरिन का कहीं ना कहीं फॉर्मेशन करेगा। तो इस एरिया के अंदर क्या होता है, जो फिल्ट्रेट है, भाई पहली बार यूरिन अंदर चला जाता है उसका नाम फिल्ट्रेट बोल देते हैं अपन। तो फिल्ट्रेट ग्लोमेरुलस को छोड़ करके कहाँ पे चला जाएगा, first part of the tubules. और ट्यूबुल्स के अंदर फर्स्ट पार्ट कौन सा है, तो ट्यूबुल्स के अंदर फर्स्ट पार्ट यहाँ पे देख सकते हो, ये पीसीटी है, प्रोक्सिमल ट्यूबुल्स। फिर उसके बाद लूप ऑफ हेनले है, डीसीटी है, कलेक्टिंग डक्ट है, ठीक है। अब आ जाते हैं अपन पढ़ेंगे रीनल ट्यूबुल्स के बारे में, ठीक है। इसमें यहाँ पे दे रखा है कि जो फिल्ट्रेट है जो ग्लोमेरुलस से निकल करके आया है वो सबसे पहले कहाँ पे जाएगा, ट्यूबुल्स के अंदर जाएगा, जहां से आगे यूरिन कंटिन्यूअसली फॉर्म होता रहेगा, बनता रहेगा। ट्यूबुल्स है वो बोमन कैप्सूल से स्टार्ट हो जाते हैं और उसके अंदर अलग अलग तरीके के सेगमेंट पाए जाते हैं। सबसे पहला सेगमेंट है प्रोक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूबुल्स, दूसरा है लूप ऑफ हेनले, तीसरा होता है डिस्टल कन्वोलेटेड ट्यूबुल्स और लास्ट होता है कलेक्टिंग डक्ट। अब अपन इन चार पोर्शन के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, पीसीटी के बारे में, लूप ऑफ हेनले के बारे में, next one distal convoluted tubules और उसके बाद आ जाएगा कलेक्टिंग डक्ट। एक एक करके इन चारों को अपन यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। चलिएगा उनकी अपन यहाँ पे बात कर लेते हैं चारों की। अब नेक्स्ट वन यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहला आ जाता है प्रोक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूबुल्स। ये क्या है, रीनल ट्यूबुल्स का पहला पार्ट होता है। इसके अलावा किडनी के कॉर्टेक्स वाले पोर्शन में पाया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट दे रखा है fluid that is filtered from the Bowman capsule. जैसे ही जो फ्लूइड है वो बोमन कैप्सूल से फिल्टर होगा वो कहाँ पे आ जाएगा, प्रोक्सिमल ट्यूबुल्स के अंदर आ जाता है। इसके अंदर क्या पाए जाते हैं, ब्रश बॉर्डर पाए जाते हैं जो कि क्यूबोइडल एपिथेलियम टिश्यू से मिलकर बने हुए होते हैं, ठीक है। पीसीटी का काम क्या होगा, एक तो ये रीएब्जॉर्प्शन करता है दो तिहाई भाग के सोडियम और हाइट उसका पानी का। इसके अलावा ये अमोनिया का सिक्रेशन करता है, क्रिएटिनिन का सिक्रेशन करता है, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड का रीएब्जॉर्प्शन करता है और बाइकार्बोनेट, पोटेशियम, फॉस्फेट और कैल्शियम का भी रीएब्जॉर्प्शन करता है। अब इसने जो अमोनिया और जो क्रिएटिनिन अपने शरीर से बाहर निकाला है वो कोई ना कोई बैलेंस बनाने के लिए निकाला होगा या फिर वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाला होगा। नेक्स्ट आ जाता है लूप ऑफ हेनले। जैसे ही फिल्ट्रेट पीसीटी के अंदर आया था, अब इसके बाद कहां पे आ जाएगा, लूप ऑफ हेनले के अंदर। और यहाँ पे आप लूप ऑफ हेनले देख सकते हो, ये यू शेप का बन रखा है लूप ऑफ हेनले। इससे पहले ये प्रोक्सिमल ट्यूब्यूल्स है, इसके बाद ये लूप ऑफ हेनले है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं अपन।
लूप ऑफ हेनले एक यू शेप की स्ट्रक्चर होती है, इसके अंदर अलग अलग तरीके के सेगमेंट पाए जाते हैं जिन सबका डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन होता है। लूप ऑफ हेनले क्या करता है, रीअब्जॉर्प्शन करता है 10 से 20% सोडियम क्लोराइड का और इसके अलावा 10% फिल्ट्रेट वाटर का। अब बात कर लेते हैं next part distal convoluted tubules, जिसे शॉर्ट में डीसीटी बोला जाता है। इस सेगमेंट के जो रीनल ट्यूबुल्स होती हैं यहाँ पे सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम टिश्यू पाया जाता है। एक चीज देखिएगा, पीसीटी के अंदर ब्रश बॉर्डर पाए जाते थे, इसके अंदर ब्रश बॉर्डर नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट वन, इसके अंदर एक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन हो जाता है किस चीज का, सोडियम और क्लोराइड का। नेक्स्ट वन बात करेंगे, इट इज रिलेटिवली, मतलब अब ये क्या होता है, वाटर इसके आर पार नहीं जा सकता, बट अगर अपन पर्सन को एडीएच हार्मोन दे देते हैं, एडीएच बोले तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन, उसकी वजह से क्या होगा, अब वाटर उस मेम्ब्रेन के आर पार जा सकता है क्योंकि एडीएच ने परमिएबिलिटी बढ़ा दी। नेक्स्ट वन, ये अमोनियम आयन और हाइड्रोजन आयन का सिक्रेशन करता है। इसके अलावा ये जेजी अपरेटस, जक्स्टा ग्लोमेरुलस अपरेटस का भी निर्माण करता है। ये अपन ने पढ़ लिया यहाँ पे डीसीटी के बारे में। और अब अपन यहाँ पर पढ़ेंगे सबसे लास्ट कलेक्टिंग डक्ट के बारे में। The collecting duct run through the cortex into medulla, मतलब कलेक्टिंग डक्ट धीरे धीरे मूव करती है कोर्टेक्स से मेडुला की तरफ और कहाँ पे ओपन हो जाएंगी, रीनल पेपिला के अंदर ओपन हो जाएंगी। इट्स एपिथेलियम, इसका जो एपिथेलियम वाला पोर्शन है वो वेरी करता है क्यूबॉइडल से कोलुमनार एपिथेलियम की तरफ नियर द पेपिला। ये क्या होता है, जो रीनल ट्यूबुल्स होती है उसका सबसे फाइनल सेगमेंट होता है। तो यहाँ पे पूरा अपना टॉपिक हो चुका है, मैं उम्मीद करूंगा कि आप सबको समझ में आ गया होगा। देखिएगा एक बार वापस से डायग्राम की तरफ चलते हैं। डायग्राम के अंदर ये बोमन कैप्सूल है जो कटोरी जैसा है, इसके अंदर ये ग्लोमेरुलस पाया जाता है जिसके अंदर अलग-अलग आर्टेरियल्स आ रही है, एफरेंट आर्टेरियल्स फिर इफरेंट आर्टेरियल्स यहाँ से छोड़ करके जा रही है, ठीक है। इसके अलावा इसके सबसे पास वाला पोर्शन होता है उसको बोलते हैं प्रोक्सिमल, जो यू जैसी स्ट्रक्चर होती है इसको बोलते हैं लूप ऑफ हेनले। ये जो दूर वाला पोर्शन है ये होता है डिस्टल ट्यूबुल्स, और सबसे लास्ट यहाँ पे आप देख सकते हो ये है कलेक्टिंग डक्ट्स। तो PCT, loop of Henle, DCT और कलेक्टिंग डक्ट किसके अंदर आती हैं, तो ये पोर्शन आता है रीनल ट्यूबुल्स के अंदर और शुरू का जो पोर्शन है वो आता है रीनल कॉर्पस्कल के अंदर। तो यहाँ पे जो nephron का एक Important Topic जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से है वो अपना पूरा हो चुका है। अब आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की यहाँ पे बात कर लेते हैं। बहुत ही खास चीज़ यहाँ पे देखिएगा, ऐसे स्टूडेंट जो कि GNM और Bsc Nursing कर रहे हैं और उनको पढ़ने में दिक्कत आती है, रेगुलर क्लासेस नहीं ले पाते हैं, तो आप सभी के लिए स्पेशली GNM और Bsc Nursing के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। स्पेशल जो ए वन नर्सिंग अकेडमी है उसने GNM और Bsc Nursing का ऑनलाइन और ऑफलाइन बैच चालू कर दिया है। अगर आपको भी पढ़ना है देन आप ये जो इस क्यूआर कोड यहाँ पे देख रहे हो, इस क्यूआर कोड से आप अपना मोबाइल ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा एक यूट्यूब चैनल भी है और यूट्यूब चैनल का नाम है ए वन Nursing Classes, जहाँ पे आपकी डेली बेसिस पे फ्री क्लासेस करवाई जाती हैं। उस यूट्यूब चैनल पे जाकर के आप क्लासेस को भी देख सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत आती है देन आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं nine double zero nine double zero eight one four eight, इस नंबर के ऊपर आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे आप सभी से एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।